दोस्तो 2023 की स्टार्टिंग में आगरा में रहने वाले दो दोस्त विनर और रमेश ने बहुत पैसा वेश्ट करने के बाद में डिसाइड किया कि वो अब से कोई भी फालतू का खर्चा नहीं करेंगे और अपनी सेविंग्स को इन्वेस्ट करना शुरू करेंगे अब इन्वेस्ट करने के लिए जब उन दोनों ने अपनी रिसर्च को स्टार्ट किया तो उनको ये फता चला कि वो अपनी सेविंग्स को या तो शेर्स के अंदर इन्वेस्ट कर सकते हैं या फिर अपनी सेविंग्स को किसी मीचल फंड के अंदर इन्वेस्ट कर सकते हैं जह investment करें या फिर हर महीने पैसा invest करें जिसको SIP कहा जाता है तो इस बात से confused होकर उन में से एक दोस्तने SIP करने का फैसला किया यानि हर महीने कुछ amount invest करने का फैसला उसने किया और दूसरे ने लंसम में इन्वेस्ट करने का फैसला किया, यानि एक बार में ही सारा अमाउंट इन्वेस्ट करने का फैसला किया, अब इन दोनों ने जो इन्वेस्मेंट स्टार्ट किया, उसका रिजल्ट क्या निकलेगा, यह हम आपको आगे बताएंगे, पहले हम इस बात को जान लेते हैं कि S.I.P. और लमसम investment होता क्या है तो सबसे पहले बात कर लेते है S.I.P. की तो दोस्तो S.I.P. की full form होती है systematic investment plan इसके अंदर आप जो भी investment करते हैं regular interval में करते हैं जो की हर महीने हो सकता है या फिर हर 3 महीने में हो सकता है या फिर हर साल में भी हो सकता है for example मालो आपने S.I.P. शुरू की 5000 रुपे की तो ऐसे में 5000 रुपे जो हैं वो आपके bank account से हर महीने कट कर जहां पर भी आप invest करना चाते हैं या फिर जहां पर भी आपने S.I.P. की हुई है वहाँ पर invest हो जाएंगे अब वो stock के अंदर भी हो सकता है और mutual fund के अंदर भी हो सकता है जबकि मालो की आपने कुछ पैसे बचा रखे हैं save कर रखे हैं और उनको अगर आप एक बारी में stock में आफिर mutual fund में या कहीं पर भी invest कर देते हो तो उसको lump sum investment कहा जाता है दोस्तो अब आप यह समझी चुके होंगे कि SIP क्या होता है और lump sum investment क्या होता है तो अब हम वापस आजाते हैं winner और रमेश वाले example पर और यहाँ पर 5 situations के basis पर यह compare करके देखते हैं कि winner और रमेश में से किसको ज़ादा returns मिलेंगे और investment करने के लिए SIP ज़ादा भेतर है यह लमसम investment ज़ादा बेटर है तो यहाँ पर अब हम 3 scenario लेकर चलते हैं जिसके अंदर winner ने SIP की है और रमेश ने लमसम investment किया है scenario number 1 के अंदर अब हम यह माल लेते हैं कि winner ने Reliance Invest के इस तौक में 2014 के starting में 5000 रुपए हर 3 महीने में Invest करने के लिए SIP शुरू की और इस SIP का जो time period है वो 3 साल का है यानि कि winner हर 3 महीने में 5000 रुपए Invest करेगा और उसको यह 5000 रुपए 3 साल तक Invest करने पड़ेंगे तो winner हर साल 20,000 रुपए और 3 साल में total 60,000 रुपए Invest करेगा जबकि अगर रमेश को देखा जाए तो उसने 2014 के starting में मलब जब winner न SIP शुरू की थी तब उसने एक साथ 60,000 रुपए Reliance के shares में Invest कर दिये थे और वो एक one time investment था यानि कि उसने बस एक बार Invest किया और उसके बाद दोबारा Invest नहीं किया और इसका time period भी 3 साल का था अगर simple भाशा में कहूं तो दोनों ने ही Reliance Industry के stock के अंदर 3 साल के लिए Invest किया जिसके अंदर एक ने एक साथ 60,000 रुपए जमा कर दिये जबकि दूसरे ने हर 3 महीने में 5,000 रुपए Invest करके total 60,000 रुपए 3 साल के time period में Invest किये परपस से हम value को round of मान कर चलेंगे तो पहली situation देखते हैं जहां पर रमेश ने एक साथ 60,000 रुपए जमा किये थे और विने ने अपने हर 3 महीने में 5,000 रुपए Invest करने की starting की थी तो इस situation में अभी जो आपको screen के ओपर chart दिखाई दे रहा है तो इसके अंदर आप देख सकते हैं कि 1 जनवरी 2014 को इस stock का जो price था यानि कि Reliance Industries के stock का जो price था वो 440 रुपए था आप क्योंकि रमेश ने लमसम investment की है तो इसलिए उसकी जो average by price होगी वो 440 की आएगी वही पर दूसरी तरफ के table में आप देख सकते कि क्योंकि share का जो price है वो daily change होता रहता है तो विने ने जो investment करी है उसकी जो average by price है वो हर बार अलग अलग है बट अगर हम इसका average निकाले तो 471 रुपीज निकलता है अब क्योंकि Reliance Industries के stock ने 2014 से लेकर अगले 3 साल तक जो move दिया था वो एक अच्छा trade का move था जिससे कि यहाँ पर हमें S.I.P. करने का कोई भी फायदा नहीं हुआ और जिसने लमसम investment किया उसको जादा फायदा हुआ क्योंकि जब हमने S.I.P. की थी तब share का price बढ़ दा था तो हमें जो share था वो थोड़ा महंगा मिला और हमारी जो average buy price थी वो 471 रुपीज हो गई अब 3rd year के end में अगर इस तोक के price देखें तो 536 रुपीज तक पहुच गई थी जिससे overall रमेश ने 13.8% के returns generate करे जो की रमेश से काफी कम है तो यहाँ पर लमसम investment करने पर जादा फायदा हुआ अगर compare किया जाए SIP से तो लेकिन यह बस first scenario था सिर्फ इसी के basis पर conclusion पर जाना बेवकूफी सा भीत हो सकती है अब बढ़ते है second scenario की तरफ जहाँ पर विने ने टाटा मोटर्स के stock में 2015 के starting में 4 साल के लिए 10,000 रुपे महिना की SIP शुरू की थी अब ऐसे में 4 साल के अंदर जो total winner invest करेगा वो होगा 4,80,000 जबकि रमेश ने 2015 के starting में एक साथ ही 4,80,000 रुपे इन्वेस्ट कर दिये जानी की फिर से विने ने SIP की और रमेश ने लंसम investment कर दिया 4,80,000 का अब अभी जो आपको इस screen पर चार्ट देखने को मिल रहा है जिसके अंदर आप देख सकते है क्योंकि इस time period में Tata Motors में एक downfall देखने को मिला है तो आप result के अंदर भी इसको देख पाएंगे कि रमेश को overall minus 64.50% के returns मिले हैं वहीं SIP की cost averaging की मदद से winner को minus 57% के negative returns देखने को मिले हैं जो की overall 7.5% कम है मतलब कि SIP ने winner को जादा नुकसान होने से बचा लिया जबकि रमेश को जादा loss हुआ तो हमारा जो first scenario था उसके अंदर لمसम investment ने जादा better perform किया और जो हमारा second scenario था उसके अंदर SIP ने बाजी मार ली तो चली अब बढ़ते हैं third scenario की तरफ इसके अंदर अगर हम ये मान लेते हैं कि दोनों ने 2015 में अपनी investment शुरू की थी जहां पर रमेश ने एक साथ 4,8,000 रुपे इंवेस्ट किये थे जबकि winner ने 4 नहीं बलकि 8 साल के लिए investment की थी तो इस case में उसने हर महीने 10,000 नहीं बलकि हर महीने 5,000 की SIP शुरू की थी तो ऐसे में उसकी जो investment होगी 8 साल में वो होगी 4,8,000 रुपे और रमेश की भी 4,8,000 की investment होगी तो 8 साल के बाद क्या result निकल कर आएगा चली अब उसके उपर नजर डालते हैं अब वापस से आपको स्क्रीन के उपर एक चार्ट दिखरा होगा जिसके अंदर आप देख सकते हैं कि जब रमेश ने पहली बार invest किया था यानि कि जब रमेश ने अपने पूरे पैसे एक साथ invest किये थे उस time पर जो Tata Motors के shares की price थी वो 493 रुपीज चल देए थी जबकि उसके बास से share की price गिरती गई और ये कोरोना के टाइम पर Tata Motors की price गिरकर 67 रुपीज तक आ गई थी जबकि ऐसे टाइम पर भी विने ने अपने S.I.P. को continue रखा तो इसलिए उसका जो average by price था वो 338 रुपीज निकल कर आया जबकि रमेश ने एक बारी में ही इंवेस्ट किया था इसलिए उसका जो average by price था वो 493 रुपीज निकल कर आया तो क्योंकि रमेश ने एक साथ ही अपना पैसा इंवेस्ट कर दिया था तो यहाँ पर adjustment का कोई भी चांस नहीं था बहुत जादा गिर रही थी विने तब भी buy कर रहा था तो उस time पर वो जादा मात्रा में buy कर सकता था तो यहाँ पर अगर हम दोनों की investment को current price से compare करें जो कि जिस time पर हम इस video को record कर रहे हैं वो 601 रुपे चल रही है तो इस case में लमसम investment ने 8 साल invest करने के बाद सिर्फ हमें 1,5,152 रुपे का return दिया जो कि हमारी investment पर 22% का return है जबकि SIP के case में सेम उन्हें 8 साल के period में 2,72,000 का return मिला जो कि हमारी investment पर 56% का return है तो इन सब scenario को analyze करके हमें यहाँ पर यह पता चलता है कि जहाँ पर आप अपनी investment को लेकर fully sure है और आपने तब investment करी है जब share का price अपने low पर था तो वहाँ पर lump sum investment better है लेकिन market के अंदर यह भी एक सचाई है कि market को time करपाना बहुत ही ज़ादा मुश्किये पता करपाना कि कब share अपने low price पर मिल रहा है यह बहुत ही ज़ादा मुश्किल है और बहुत बड़े बड़े experts भी यह नहीं कर पाते और क्योंकि SIP आपको cost को average करने का मुखा देता है तो ऐसे case में SIP ज़ादतर better रहता है तो चलिए अब एक बार हम जल्दी से इन दोनों के advantage और disadvantage देख लेते हैं जिसके बाद में आप खुद decide कर सकते हैं कि आपको SIP करनी चाहिए या फिर आपको lump sum investment करना चाहिए तो सबसे पहले SIP के advantage इसकी बात करते हैं तो देखिए सबसे पहले जो SIP के advantage है वो यह है कि इसके अंदर हर कोई बहुत ही काम amount से invest कर सकता है अगर आप lump sum investment करेंगे और अगर आपको ज़ाद amount invest करना है मालो आप 1,00,00 रुपे invest करना चाहते हो तो अगर आप एक student है या आपकी अभी अभी नई job लगी है तो एक साथ 1,00,00 रुपे invest करना आपके लिए बहुत ही ज़ादा मुश्किल होगा आपने उपर भी बहुत सारे examples में देखा है कि पहले जो share की price थी वो बहुत ज़ादा थी उसके बाद में price गिरी तो जब price गिर रही थी उस time पर आपको ज़ादा shares उस same amount में ही मिल जाएंगे एक और example दो तो माल लो पहले महीने आपको जो share है वो 100 रुपे के price में मिलता है अब अगले महीने किसी भी reason की वज़े से वो price गिर कर 50 रुपे हो जाता है तो पहले महीने आपको 100 रुपे में एक share मिलेगा और अगले महीने आपको 100 रुपे में 2 shares मिलेंगे तो ऐसे में आपकी जो unit है वो जादा हो जाएगी और आपकी जो cost है वो घट जाएगी और इसका तीसरा सबसे बड़ा फायदा ये है कि यहाँ पर आप एक discipline create कर सकते हैं अगर मैं आपसे कहूँ कि आप अपनी salary में से हर महीने 5000 रुपे save करना या invest करना शुरू कर दें तो जादातर लोग ये नहीं कर पाएंगे लेकिन अगर आप चाहें तो अपनी SIP को automate भी कर सकते हैं और ऐसे हर महीने 5000 रुपे आपके bank account से कट कर खुद ही invest होते रहेंगे तो एक बहुत यह अच्छा तरीका है जिससे आप पैसों को invest कर सकते हैं और इससे discipline भी create होता है और अब इसके disadvantages इसके क्या negative points हो सकते हैं तो देखिए इसका जो advantage है यानि कि cost averaging वही इसका disadvantage भी है मैंने आपको example देकर बताया था कि कि मानलो आपने 100 रुपे में आज share खरीदा और अगले महीने share का जो price है वो किसी reason की वज़े से घटकर 50 रुपे हो जाता है तो आपको 2 unit मिलेंगी यानि आपकी जो cost है वो कम हो जाएगी लेकिन मानलीजिए अगर अगले महीने price बढ़कर 150 रुपे हो जाता है तो इस case में आपकी जो cost है वो बढ़ जाएगी जबकि अगर आपने लमसम investment किया होता तो आपने 100 रुपे में ही सारी units खरीदी होती और ऐसे में आपको जादा फायदा होता तो ऐसा करने का सिर्फ एक ही नुकसान है कि अगर आपके buy करने के बाद price बढ़ती चली जाती है तब आपको महेंगे में shares या mutual fund को buy करना पड़ता है तो दोस्तों ये है SIP के कुछ advantages और disadvantages और अब अगर हम लमसम के disadvantages और advantages के बारे में बात करें तो देखें लमसम में आपको पता है कि आप एक साथ पैसे invest करेंगे तो जब आप एक साथ पैसे को invest करोगे तो वहाँ पर अगर आपने सही time पर shares buy किया यानि कि ऐसे time पर आपने shares को buy किया जब shares की price बहुत कम थी जाफिर अगर हम कहें कि अपने सबसे कम price पर थी तब आपने अगर shares को buy किया तब आपको वहाँ पर जादर returns मिल सकते हैं जानि कि lump sum investment करने का सबसे बड़ा benefit यही है कि अगर आप एक साथ पैसे invest कर देते हैं और आपने कम price पर buy कर लिया तो आपको वहाँ पर जादर returns मिल सकते हैं और अगर इसके disadvantage की बात करें तो देखिए इसका एकी disadvantage है कि अगर आपने एक साथ सारा पैसे invest कर दिया और आपने गलत time पर पैसे को invest कर दिया तो ऐसे में अगर आपके shares की price गिरती है तो आपको loss होगा और आप बहुत लंबे time तक loss में बने रहेंगे जबकि अगर आप SIP कर रहे होंगे तो वहाँ पर आप सस्ते में shares को buy कर पाएंगे जबकि लंबसम में क्योंकि आपने एक साथ ही पैसा invest कर दिया है तो आपको यहाँ पर cost average का मोका नहीं मिलेगा तो आप क्योंकि आपको SIP और लंबसम के advantage और disadvantage के बारे में पता चल चुका है तो अब आप अपनी financial planning के हिसाब से अपने risk management के हिसाब से खुद ही decide कर सकते हैं कि आपको SIP करनी चाहिए या फिर लंबसम investment आपको करनी चाहिए अब दोस्तो आखरी में मैं आपसे बस यही कहूँगा कि चाहे आप लंबसम investment करें या फिर SIP investment करें इससे आपके returns में तो फर्क आ सकता है लेकिन अगर आप अच्छी stock में और पूरी research करने के बाद investment करते हैं तो मैं आपको यह assure करता हूँ कि आप एक अच्छी returns long term के अंदर generate कर सकते हैं इसलिए आप जितना भी जल्दी investment करना शुरू कर सकते हैं आपको कर देना चाहिए तो दोस्ते यह थी अमारी आज की वीडियो आई होप आपको information पसंद आई होगी और अगर आपको information पसंद आए तो प्लीज आई चैनल को subscribe कर दो वीडियो को like कर दो मिलते हैं बहुत जल्द आप सकली वीडियो में तब तक लिए बाई बाई अपना ख्याल रखेगा